तो दोस्तो स्वागत है आपका हमारी एकावन नई वीडियो में तो अगर आपने समसंग का डिवाईस यूज़ किया है जो कि वन यूई पर बेस्ट होते हैं तो आपको पता ही होगा कि समसंग के फ्लेश लाइट पर एक यूनिक फीचर दिया होता है फ्लेश लाइट को अज करने का यानि कि फ्लेश लाइट का जो ब्राइटनेस होता है उसे आप अपने हिसाब से कम या फिर ज्यादा कर सकते हो तो यही वाला फीचर जो है दोस्तों आज हम अपने एंड्रोइड डिवाइस पर इनेबल करने वाले हैं और यह मिथड़ जो है दोस्तों किसी भी करने से पहले दॉस्तों आपको अपने डिवाइस को रूट कर लेना है क्या सबस्सक्वर करने के बार वहां को बाद निचे दिश्रीम ने मिल जाएगा वहा से आप डाउलोड कर लिजीगा डाउन्वर नेके बाद में आपको इसस तरीकर से नहीं लीना है तो एकन कुछी इस तरीक से दिखे हैं यहां पर रेट कलर में देख सकते हो इसे जो है आपको सिंप्ली ओपन करना है कि ओपन करोगे तो यह रूट परमिशन चेक करेगा और जो आप आप से यह रूट परमिशन मांगे तो यहां से आपको इसे ग्रांड कर देना है तो यहां से आपको जो है डिवाइस का लिश्ट मिल जाएगा बहुत सारे मॉडल का एम आई का है रेड्मी का है मौट लेनोगा और यहाँ पर यहाँ पर one प्लस वगेरह का भी दिया हुआ तो अगर आप यहां पर Redmi Note 4 चूज़ करोगे तो आपको तीन जो है control मिलेगा एक yellow के लिए और एक white के लिए और एक master यानि कि दोनों light को एक साथ adjust करने के लिए तो इसलिए अगर आपका devices में है तो यह आपके लिए proper way में काम करेगा तो मेरा devices पर लिस्टेड नहीं है क्योंकि यहां पर मैं Redmi 4 यूज़ कर रहा हूं और तो यहां पर इसका मिलता जूलता model है Redmi 4A तो मैं यह सेलेक्ट कर लेता हूं और यहां simply OK कर देता हूं तो यहां पर device सेलेक्ट होगे उसके बाद मैं simply यहां से apply कर देता हूं कि apply होने के बाद में कुछ इस तरीके का आपको interface मिलेगा एक आपको switch मिलेगा adjustable तो यहां से हम फ्लेशलाइट एक point पर रखते हैं तो कुछ इतना है थोड़ा और बढ़ाते हैं और बढ़ाता हूं मैं और थोड़ा और यहां से मैं full कर देता हूं तो कुछ इस तरीके से दोस्तो आप जो है अपना flashlight है उसे adjust कर पाओगे उसके brightness जो है उसे अपने हिसाब से कम या फिर ज्यादा कर सकते हो तो इस वाले जो flashlight एफ है दोस्तो इसका एक और फायदा है वो मैं आपको दिखायता हूं तो यहां प फ्लेशलाइट है और यह इस एप का flashlight है तो आप देख सकते हैं दोस्तो अंतर कितने का है यानि कि इस एप के जो फ्लेशलाइट है इसमें जो है दोस्तो ब्राइटनेस ज्यादा है इस टॉक वाले के मुकाबले में तो इस तरीके से दोस्तो इस एप का यूज़ करके आप फ्लेसलाइट का जो ब्राइटनेस है उसे भी बढ़ा सकते हूँ तो दौस्तो अगर आप इसका फूल वाले ब्रैटनेस के यूज़ कर रहे हो तो उसे ज्यादा देर तक यूज़ करें एकाद द Sverige यूजaları में ही तो अग्ड़र सा हम चाँल आप और इसे एक बार आपको फिर से इनेबल करके दिखा देता हूं तो दोस्तों कि इस तरीका से आप जो है बहुंती इजी तरीका से इस एप को जो है इंस्टॉल कर सकते हो इस फीचर को अपने किसी भी Android डिवाइस पर इनेबल कर सकते हो तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा जरू से वीडियो के साथ तब तक के लिए टेक केर बाई बाई